हेलो फूडी, कैसे हो आप सभी। मैं आपकी दोस्त और Online Chef Khushbu Kanoujia अपने चैनल Ghar Kazaika Withkhushbu में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके लिए काजू की खीर की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप इस शिवरात्रि महादेव को प्रसन्न करने के लिए बना सकते हैं, क्योंकि महादेव को खीर बहुत पसंद है। और मैंने इसकी सारी इंग्रेडिएंट्स को लास्ट नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हम यहाँ पर बासमती चावल लेंगे, क्योंकि खीर के लिए बासमती चावल ही सबसे बेस्ट होता है। इसे हम दो तीन पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और इसे हम पानी में सोक कर लेंगे दस पाँच मिनट के लिए, या फिर जब तक हमारा दूध उबलेगा तब तक हम इसे पानी में सोक करेंगे और इसे साइड में रख देते हैं। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें दूध को उबालेंगे। जब इसमें अच्छी तरह से उबाल आ जाएगा तब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। अब खीर के लिए सही क्वांटिटी कितनी होती है मैं आपको बताती हूँ। अगर आपने यहाँ पे आधा लीटर दूध लिया है तो आप 50 ग्राम ही चावल लीजिएगा, क्योंकि इससे खीर हमारी बहुत ही अच्छी और गाढ़ी बनेगी। मैंने यहाँ पे चावल ऐड कर दिया है और मैं इसे लो फ्लेम पर एक उबाल आने तक कुक करूँगी। इसमें उबाल आ गया है। अब मैं इसमें इलायची पाउडर ऐड करूँगी। इलायची पाउडर मैं इसी स्टेज पर इसमें ऐड करूँगी ताकि खीर इसका सारा फ्लेवर को एब्जॉर्ब कर ले। इसे हम धीमी आंच पर धीरे-धीरे पकाते रहेंगे। आप सोच रहे होंगे कि खुशबू, आप तो हमें काजू की खीर की रेसिपी बता रही हो, बट ये तो नॉर्मल है। तो दोस्तों, आप पेशेंस रखिए, मैं आपको काजू की खीर की रेसिपी ही बताऊंगी। इसके लिए आपको मेरी वीडियो एंड तक देखनी होगी। So carry on. जब हमारी खीर हल्की गाढ़ी हो जाए तब मैं इसमें शुगर ऐड करूंगी। शुगर ऐड करने के लिए आप गैस को ऑफ कर दीजिएगा। मैं इसमें दो चम्मच शुगर ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शुगर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। शुगर जब इसमें मेल्ट हो जाए तब हम गैस को ऑन कर देंगे और धीमी आंच पर इसे कुक करेंगे।
आप अगर पहली बार खीर पका रही हो तो आप इसे हाथ पे रख कर इसे दबाइएगा। जब ये दब जाए तो हमारी खीर रेडी है। मैं इसे एक दो मिनट और कुक करूँगी, फिर गैस को ऑफ कर दूँगी। मेरी खीर रेडी है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ।
अब मेरी रेसिपी की मेन इंग्रेडिएंट्स की बारी आई। इसके लिए एक पैन लेंगे, उसमें घी ऐड करेंगे। घी जब मेल्ट हो जाए तब हम इसमें काजू ऐड करेंगे। काजू को हल्का फ्राई होने देंगे। फिर हम गैस को ऑफ कर कर काजू को साइड में रख देते हैं। अब हम सारी काजू को खीर में ट्रांसफ़र कर देंगे घी समेत और इसे मिक्स करेंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे। एक दो मिनट कुक होने के बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसकी प्लेटिंग करेंगे। मेरी काजू की खीर रेडी है। अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ।
इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और फ्राई किए हुए काजू और अखरोट से गार्निशिंग करेंगे। लग रहा ना देखने में सुंदर, क्योंकि Ghar Ka Zaika With Khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अगर आपको मेरी खीर वाली वीडियो की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर इसी तरह की कम बजट में रेसिपी आप अपने घर पे बनाना चाहते हैं, अपने फैमिली को खुश करना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की पहली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने में पैसा नहीं लगता, बट हाँ मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने के लिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है कनौजिया खुशबू वन डबल टू। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। और आज का सवाल, काजू किस देश की मुख्य पैदावार है? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।